नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। ये हिंदू से मैंने लिया है फोटोग्राफ इसका, और द हिंदू से, द हिंदू का सेवनटीन दिसंबर 2023 का एडिशन है। तो अभी हाल में ये तो सेवनटीन दिसंबर 2023 में छपा था हिंदू में कि BHUTAN to have thousand square kilometre green city along Assam border connecting South Asia to South East Asia. इसी में अभी हाल में फरवरी में ट्वेल्थ टेंथ ऑफ फरवरी के आसपास BHUTAN के नरेश थे यहाँ पर इंडिया में, उनके साथ पीएम का समझौता हुआ, पीएम मोदी जी का, कि यह प्रोजेक्ट जो है इंडिया को दिया गया है, इंडिया इसमें सहयोग करेगा। तो जैसा हम सभी लोग जानते हैं कि BHUTAN एक छोटा सा एक हिमालय की गोद में बसा हुआ शांतप्रिय देश है और ये चारों तरफ से लैंड लॉक्ड कंट्री है, कहीं से भी समंदर से नहीं जुड़ा हुआ है। इसलिए इसको हेल्प करने में भी, इसको डेवलप करने में, इसको यहाँ पर पीस को मेंटेन करने में, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बढ़ावा देने में भारत का बहुत बड़ा योगदान है। एक तरफ इसके चाइना है, एक तरफ इंडिया है। अब यहाँ के कई बड़े शहर हैं, आप लोगों अगर मैप में देखोगे तो जैसे BHUTAN की राजधानी है थिम्पू, सबसे बड़ी शहर, बड़ा शहर। थिम्पू से ही लगा हुआ एक शहर है पारो या पैरो, वहाँ पर हवाई अड्डा है बहुत बड़ा। उसके बाद में पुनखा या पुनाखा, फिर उसके बाद में देखो एक शहर और है, इसमें क्या है, जेले जेलेफू या गेलेफू कहा जाता है। तो इस तरह से कई शहर हैं जो कि तीन चार शहर फिंगर टिप्स पर आप गिन सकते हो। तो इन्हीं शहरों में एक शहर है गेलेफू। इसी को दोबारा BHUTAN डेवलप करना चाहता है एक नए गेलेफू में, या जेलेफू भी कहा जाता है इसको। तो नया जेलेफू ये जो है इसको कहा गया है Gelephu Mindfulness City या जीएमसी कहा गया। BHUTAN सरकार ये चाहती है कि वन थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में, जो बेसिकली प्लेन लैंड है गेलेफू, वहाँ पर वन थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में इस नए शहर को डेवलप किया जाएगा और यहाँ पर स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव जोन होगा, जहाँ पर इन्वेस्टर फ्रेंडली लॉज अप्लाइड होंगे और दुनिया के इन्वेस्टर्स यहाँ पर आएँगे। लेकिन कैसे? ऐसे लोग जो इस देश की ऐसी कोई हैवी इंडस्ट्री नहीं लगाई जाएगी, यहाँ सर्विस इंडस्ट्री लगाई जाएगी। समझ रहे हैं? जैसे सॉफ्टवेयर पार्क्स वगैरह बनाए जाएँगे बस, ठीक। तो इससे जो है इसका डेवलपमेंट होगा और BHUTAN भी एक नया उसमें नए एरा में इंटर करेगा, ठीक। अच्छा, एक बात और भी है कि ये जो शहर है वो मैंने बताया वन थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर में बसाया जाएगा, ठीक है। इसमें स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव जोन होगा, ये भी मैंने बताया आपको। अब यहाँ पर एक रेल कॉरिडोर से भी इसको जोड़ने की बात की जा रही है। असल में इंडिया ने प्रधानमंत्री वाजपेयी के समय में लुक ईस्ट पॉलिसी को वो किया था, इम्प्लीमेंट करने की कोशिश किया था, लेकिन अब यही look east policy act east policy बन गई और अब इस पॉलिसी पर काम भी हो रहा है, समझ रहे हैं। तो इसी एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत एक ऐसा रेल नेटवर्क बनाया जाएगा, रेल प्रोजेक्ट या रेल कॉरिडोर, जिससे कि भारत में नेपाल, BHUTAN, म्यांमार से होते, भारत तो है ही है, आसाम से होते हुए जाएगा, लेकिन इसके अलावा नेपाल से भी, BHUTAN से भी, Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos, Vietnam, Malaysia और इवन सिंगापुर तक पहुंचाने का प्लान है इसको। इससे सिंगापुर पोर्ट पर, पर उतरे हुए सामान जो है इन कंट्री से होकर के पास हो जाएगा, पहुंच जाएगा आसानी से, ठीक। तो इसको कहा गया डायनेमिक इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसके की जिससे कि हमें जोड़ना है, ठीक है। अब इसका मतलब ये हुआ जो साउथ एशिया है वो साउथ ईस्ट एशिया से अब जुड़ जाएगा by road, by by rail, sorry rail rail road connectivity, all weather connectivity दी जाएगी, समझ रहे हैं। अब चूंकि BHUTAN को कोई सी से एसेस नहीं है, समंदर के रास्ते BHUTAN का कोई संपर्क नहीं है, इसलिए माल की ढुलाई में इंडिया का बहुत बड़ा योगदान है, BHUTAN के इंडिया का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो ये होगा, अब ऐसी प्लानिंग है। अच्छा, इससे चाइना को बड़ा झटका लगा है क्योंकि BHUTAN ने इंडिया को प्रीफर किया है। चाइना ये सोचता था अगर उसको प्रीफर किया जाता तो हो सकता है वो जो है BHUTAN के ऊपर कुछ और टाइप का या वहाँ से होते हुए इंडिया के ऊपर कुछ और टाइप का दबाव डालता।
ठीक है? तो इस तरह से ये जेलेफू जो शहर है, ये आने वाले दिनों में एक मॉडर्न शहर के रूप में डेवलप हो जाएगा, जहाँ से कि इन्वेस्टर्स, अर्थात कौन से? सॉफ्टवेयर पार्क्स वगैरह, सॉफ्टवेयर संबंधी, ठीक है, या सर्विस इंडस्ट्री संबंधी, जिससे कि पॉल्यूशन फ्री हो, ठीक है। और उस जो हिमालय की गोद में शांतप्रिय देश बसा हुआ है, इसमें नॉइज पोल्यूशन ना हो, बस यही चाहते हैं सब लोग, ठीक है। उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि जेलेफू जो शहर है जिसको BHUTAN डेवलप करेगा, उसके क्या उद्देश्य हैं, क्या उसके एस्पेक्ट और ठीक है एस्पेक्ट्स होंगे, इसको हम लोग जानने की कोशिश की है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा ये। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।